दीपावली के तिवारी सीजन पर पुलिस महकमा पूरी तरीके से सतर्क हो गया है अपर पुलिस महाम निदेशक बरेली जून ने धंतेरस वा दीपावली के त्यवार के मद्दे नजर बरेली जून के समस्त जनपत के प्रभारियों को विशेश सतर्था बरतने के आदेश दिये हैं ADG बरेली जून राज़कुमार ने कहा कि बरेली जून के समस्त जनपत के प्रभारी दिनांग 22 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक मनाये जाने वाले धंतेरस नरक्चतुर्दसी, छोटी दीपावली, बड़ी दीपावली, गोवर्दन पूजा और भहिया दूज के तहवार प को जगे जगे चिन्नित करके वहां पर तेनात करने के आदेश दिये हैं, इसके साथ ही तराफा बजार में भी पैदल सगन गस्त करने के निर्देश दिये हैं, उन्होंने पटाकों की दुकानों को आस्थाई लाईसंस देने के समबन में शाशन के आदेशा नुसार दिन कई स्थानों पर जुलूस जो निकाले जाते हैं उनमें भी शांती वा कानून विवस्था को बनाए रखने के लिए उचित पुलिस विवस्था किये जाने के निर्देश दिये हैं। को निर्देश दिये हैं ताकि शांती विवस्था में किसी भी तरीके का विवस्थान ना आने पाए। कूरी मुस्तेदी के साथ तैनात रहेगा। जोन में अकेले बरेली में पीएसे की करीब तीन कंपनिया वा एक पालाटून तैनात कर दी गई है। इसके अलावा जोन के अन जिलो में भी पीएसे की कंपनिया तैनात कर दी गई है। ADJ बरेली जून के अलावा पुलिस महा निर्देशक फायर सर्वेस अविनास चंद्र ने भी जो है वो पटापों से होने वाली दुरगटनाओं से बचाओ के लिए पुलिस महकमे को निर्देश दिये हैं। सुनिए उन्होंने क्या कहा। कृपया ध्यान से सुनें। सबसे ज़्यादा जो आग लगती है वो शॉर्ट सर्किट की वज़े से लगती है। और दिवाली के अवसर पर हर घर में, हर प्रतिस्ठान में, हर दुकान पर टेंप्रेरी कन्येक्शन ले करके ज्यादर लगाए जाती है। और कभी-कभी इसमें आपक किसी को करेंट लग जाती है या शॉर्ट सर्किट की वज़े से आग लग जाती है। तो इसमें प्रिकॉशन लेने की जरुवत है। और जहां बेभी हम रहते हैं, हम एक पार के वाले एक थौट ले ले कि अगर आग लगती है, तो हम अपना बचाओ कैसे करेंगे। या आग न लगे, इसके लिए हमें क्या उपाय करके रखना है। तो जैसे ही आप ये प्रश्च रखने से करिएगा, तुरंत आप खुद ही उसका वक्तर ढूड़ दिएगा। ति जहां पर लूज बायर हैं, उसके नीचे कोई जोलनशीर समान न रखें। कॉटन न रखें, कपड़े न रखें, कागस न रखें या पटाके न रखें। उसी तरह दूसी जो आग लगने कारण है वो रॉकेट से होता है। जो उपर जाते हैं और पर कहीं गिरते हैं इधर-उदर और वो अगर चुपी जोपणियों पर गिर पड़े या किसी जवर्णशीर पताल पर गिर पड़े उससे आग लग जाती है। फिर दिया या अगरवत्ती या मुंवत्ती लोग जला करके छोड़ देते हैं बाहर चले जाते हैं उसकी मुझे से आग लगती है तो इस सब के विशह में अगर हम लोग प्रिकॉशन लेंगे तो निश्चित तोर पिर दिवारी हमारी अच्छी बनेगी अगला अब हमारते है वो पटाकों के उपर जो लोग विश्पोटक से पटाके बनाते हैं कि वो लोग एडिकरेट प्रिकॉशन बरते हैं जो केमिकल्स उनको अलग-अलग पीस करके मिक्सब करना चाहिए उसको एक साथ मिला करके पीसते हैं और उसकी वजह से उसमें जिंगारी करीपी पैता होत तो जो लोग पटाकें के विस्पोटों का की हैंडिंग करते हैं उसको विशेस तरफ पर ध्ना देना चाहिए फिर इनका भंडारन यह बहुत इंपोर्टेट है जहां पर इसका भंडार किया जाए वहां पर एडिक्रेट प्रिकॉशन परते जाएं विस्पोटक अदमिया में बहुत सारे प्रिकॉशन पताये गए हैं उसको ध्यान देने की ज़र्वत है फिर इनका ट्रांस्पोटेशन जब उनका ट्रांस्पोटेशन करते हैं वो भी एक प्रिकॉशन के साथ हमें करना चाहिए